29 जुलाई 2020 को भारत सरकार 34 वर्षों के अंतराल के बाद एक नई रश्ट्रिय शिक्षा नीती लेकर आई उद्देश्य था नई पेड़ी को नई सदी की मांग के अनुरूप योग्य बनाना ये पॉलिसी 21 सदी के नवजवानों की सोच उनकी जरूरतें उनकी आशाओं अपेक्षाओं और आकांशाओं को देखते हुए बनाने का ब्यापक प्रयास हुआ है रश्ट्रिय शिक्षा नीती में आनलाइन शिक्षा को प्राथमिक्ता और प्रोचसाहन दोनों दिया गया है जिसके सभल परिणाम कोरोना महमारी के दोरान भी सामने आए PME विद्यकारिक्रम के अंतरगत आनलाइन, टेलेविजन एवं कम्यूनिटी रेडियो के माध्यम से पढ़ना लिखना चालू रहा One Nation, One Digital Platform से प्रेरित दीक्षा में स्कूल पाठिक्रम पर आधारित 1,85,000 से अधिक E-Content 32 भाशाओं में उपलब्द किये गए एक वर्ष में इस प्लैट्फॉर्म पर हिट्स की संख्या 200 करोड से बढ़कर 2300 करोड हो गई है JEE और NEET की ओनलाइन परीक्षाएं भी हुई जिससे किसी विद्यार्थी का कोई सत्र व्यर्थ नहीं होने दिया गया अब अभी नए सिस्टम आ गया, ओनलाइन क्लासे सोने लगी है तो जब हम स्कूल नहीं जा पा रहे थे, अब हम वो घर से पढ़ सकते है UGC ने ओनलाइन शिक्षण के नए दिशा निर्देश जारी किये ओनलाइन कारिक्रमों की संख्या अब 37 से बढ़कर 216 और संस्थाओं की संख्या 7 से बढ़कर अब 41 हो गई है ओनलाइन शिक्षण के लिए निर्मित स्वयम MOOC's Portal जिस पर वर्तमान में 814 डिग्री और डिप्लोमा कोर्स उपलब्द हैं गतवर्ष में 54 लाग छात्रों ने उस पर इन्रोल्मेंट कराया इस नई नीती से भारत में पढ़ने आए विदेशी बच्चों को भी हमारी सुद्रण व्यवस्था का लाब मिला है एक तरफ निष्ठा के अंतरगत लगभग 24 लाख प्रारंभिक स्तर के शिक्षकों को प्रशिक्षत किया गया है तो गत एक वर्ष में स्किल डिवेलपमेंट मत्राले द्वारा एक लाख स्वास्ति कर्मचारियों को भी प्रशिक्षत किया राश्ट्रिय शिक्षा नीती के अंतरगत सार्थक की रचना हुई जो स्कूली शिक्षा में राष्ट्रिय शिक्षा नीती के सुचारू क्रियान वयन के लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव एक्षन प्लान है। इसी नीती त्वारा राष्ट्रिय अभियान निपोण भारत की भी शुरुवात की गई। जिसका लक्ष बच्चों को समझ के साथ पढ़ने और बुनियादी गणना की क्षमता को खेल-खेल में विक्सित करना है। स्कूल बैग के वजन और होमवर्क को कम करने के लिए दिशा निर्देश दिये गए। और बच्चों के मानसिक स्वास्तिय और तनाव से संबंधित समस्याओं का समाधान करने के लिए मनुदरपन पोर्टल और हेल्प लाइन नंबर भी लॉंच किया गया है। राश्ट्रिय शिक्षा नीती में कक्षा 6 से ही कोडिंग, डेटा साइन्स, फाइनाशल लिटरसी और हैंडी क्राफ्ट के वोकेशनल कोर्सिस को भी शामिल किया गया है। और कक्षा 10 वी और 12 वी के लिए CBSE द्वारा Competency Based Exams की चरण बद्ध तरीके से शुरुवात की कई है। गत एक वर्ष में उच्च शिक्षा संस्थाउन ने COVID संबंधी अनेकों शोध अनुसंधान किये और हमारे कई संस्थानों की Global Ranking में सुधार हुआ है। एक तरफ जहां राष्ट्रिय शिक्षा नीती, भारत के शिक्षार्थियों को विश्व से जोडती है, तो वहीं दूसरी तरफ उनमें एक भारत, श्वेष्ठ भारत की अवधारना को भी सशक्त करती है। नए भारत की आत्मा को प्राथमिक्ता देती और हमारी युवाओं को 21 सदी में अपनी पहचान बनाने के लिए तैयार कर रही है नई शिक्षा नीती।